इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वैम्पायर डायरीज़ के सीज़न वन के एपिसोड नंबर ट्वेल्व की। तो एपिसोड की शुरुआत होती है जहां पहले ही सीन में हमें अलीना और स्टेफन एक साथ दिखाई देते हैं। अलीना स्टेफन से कहती है कि शायद जिस आदमी से उसकी कार हिट हुई थी वो एक वैम्पायर था। ये सुन के स्टेफन थोड़ा सा डर जाता है। वो अलीना को कुछ वेरेबल्स देता है जिसमें ब्रुवेन होती है। साथ ही वो अलीना को कुछ ब्रुवेन खाने के लिए भी देता है और उससे कहता है कि तुम ये खुद और पूरी फैमिली को दो, जिससे सभी लोग प्रोटेक्टेड रह सकें। इसके बाद अलीना अपने घर वापस आ जाती है, जहां हम देखते हैं जेरमी ऑनलाइन पिज़्ज़ा ऑर्डर करता है। पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉय डिलीवरी के लिए आता है और वहीं जेरमी उसे अंदर इनवाइट कर लेता है और पिज़्ज़ा की डिलीवरी ले लेता है। वहीं अलीना उसकी पेमेंट कर देती है और वो वहां से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं जहां पर डेमन अपने ही घर में एक बुक को ढूंढ रहा होता है। डेमन थोड़ा सा परेशान दिखता है, तभी उसके पास स्टेफन जाता है। स्टेफन उससे जाकर कहता है कि वो टूम खोलने में उसकी मदद करेगा, लेकिन डेमन ये बात सुनकर थोड़ा सा सरप्राइज्ड होता है और उससे कहता है कि तुम मेरे ऊपर इतने मेहरबान क्यों हो रहे हो। स्टेफन डेमन से बोलता है कि मैं तुम्हें इस शहर से बाहर भेजना चाहता हूँ और उसके लिए अगर मुझे डोम का दरवाज़ा ही क्यों ना खोलना पड़े, मैं वो करूँगा। स्टेफन अपने रूम में जाता है और वहाँ जाकर स्टेफन अपने डैड की जर्नल निकाल कर डेमन को देता है। वो डेमन से कहता है कि तुम्हें यह पढ़नी चाहिए और शायद इससे तुम्हारी कुछ हेल्प हो सके। वहीं स्टेफन डेमन से कहता है कि मैं कैथरीन को निकालने में तुम्हारी हेल्प करूँगा, लेकिन मैं डोम के अंदर के 27 वैम्पायर्स में से सिर्फ कैथरीन को निकालूंगा और बाकी 26 वैम्पायर्स को अंदर ही रहने दूंगा। डेमन उसकी शर्त को मान जाता है और तैयार हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ हमें दिखता है जेरेमी अपनी हिस्ट्री क्लास में होता है, जहां सभी को उनके प्रोजेक्ट के ग्रेड्स पता चलते हैं। जेरेमी को ए ग्रेड मिला होता है, जिससे जेरेमी काफ़ी ज़्यादा खुश होता है। वहीं उसके प्रोफेसर एलारिक जेरेमी से उनकी गिलबर्ट जर्नल को कुछ दिनों के लिए पढ़ने को मांगते हैं। जेरेमी बहुत ज़्यादा खुश था अपने ग्रेड्स को लेकर, जिसकी वजह से उसने वो जर्नल बड़ी ही आसानी से एलारिक को दे दिया। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं अलीना कैरोलाइन को एक व्रुवेन नेकलेस देती है ताकि वो सेफ रहे, और फिर अलीना बानी के घर चली जाती है। बानी के घर जाकर वो बानी को बताती है कि उसके पेरेंट्स ने उसे एडॉप्ट किया था और वो उनकी असली बेटी नहीं थी, और एलिना काफ़ी दुखी होती है। ये देखकर बानी एलिना को समझाने की कोशिश करती है कि तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हें वैसे भी बहुत प्यार करते थे।
और वहीं थोड़ी देर में एलिना बानी से बात करके अपने घर के लिए निकल जाती है। दूसरी तरफ से डेमन बानी के घर पहुंच जाता है। रेस्टोरेंट के अंदर जाते ही डेमन बानी से बात करने की कोशिश करता है। बानी उससे बात करने से पूरी तरह से मना कर देती है। डेमन उसे थोड़ा सा फोर्स करता है, जिस पे बानी उससे कहती है कि उसे जितना हो सके उससे दूर रहना चाहिए। वहीं बानी का एक सीनियर बारटेंडर फ्रेंड वहां आता है जो कि बानी की थोड़ी हेल्प करता है और बानी उससे इम्प्रेस हो जाती है। वो बाद में बानी से डेट के लिए पूछता है और बानी हाँ कर देती है। वहीं हम देखते हैं अलीना घर के लिए निकल चुकी होती है, तभी उसे उस आदमी का कॉल आता है जो उसका पीछा कर रहा था। इससे अलीना काफ़ी घबरा जाती है और वो सीधे कार में बैठकर वहाँ से बहुत जल्दी चली जाती है। अलीना अपने घर जाने की जगह स्टेफन के घर जाती है। अलीना स्टेफन से मिलती है और उसको सारी सिचुएशंस के बारे में बताती है और सारी चीज़ों के बारे में बताती है जो जो उसके साथ हुई। स्टेफन उससे कहता है कि तुम्हें ये ग्लिबर डिवाइस अपने साथ रखना चाहिए। स्टेफन उसे वैम्पायर डिटेक्टिंग डिवाइस देता है और उससे कहता है कि अगर तुम्हारे आसपास कोई वैम्पायर आएगा तो इस डिवाइस से तुम्हें पता चल जाएगा। वो डिवाइस लेकर अलीना सीधे अपने घर पहुंच जाती है। अलीना अपने घर जाती है और वहां जाकर आंट जेना से पूछती है कि उसके असली पेरेंट्स कौन थे। पहले तो आंट जेना थोड़ा सा हेजिटेट करती है, लेकिन आखिरकार वो अलीना को बताती है कि उसकी माँ एक 16 साल की होमलेस लड़की थी जो कि उनके घर आई थी। वहीं पर उसने अलीना को बर्थ दिया था और कुछ ही दिनों बाद वो वहाँ से गायब हो गई थी। क्योंकि ग्लिबर्ट फैमिली में उनका खुद का कोई वारिस नहीं था, इस वजह से उन्होंने अलीना को अडॉप्ट कर लिया। अलीना आंट जना से अपनी माँ का नाम पूछती है तो अलीना बताती है कि उन्हें उसके बारे में ज़्यादा तो नहीं पता, लेकिन शायद से उसका नाम इज़ाबेल था।
इतनी चीज़ें बताने के बाद आंट जेना पार्टी में जाने के लिए तैयार हो जाती हैं, जहां वो एलैरिक के साथ पार्टी में जाने वाली होती हैं। वहीं आंट जेना एलिना से भी कहती हैं, तो एलिना उनसे कहती है कि आप चलिए, मैं रेडी होकर आती हूँ। एलिना अपने रूम में जाती है और ग्लिबर डिवाइस को अपने बेड पर रख देती है। अलीना जैसे ही तैयार होने के लिए जाने वाली होती है, ग्लिबर डिवाइस मूव करने लगता है। अलीना ये देखकर काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। अलीना तुरंत ही स्टेफन को कॉल करती है। वहीं स्टेफन अपना फ़ोन घर पर ही भूल गया होता है, जिसे डेमन पिक करता है। डेमन अलीना से कहता है कि स्टेफन उसके घर के लिए निकल चुका है और शायद से वो पहुंचने भी वाला होगा। अलीना ये सुनकर थोड़ा रिलैक्स फील करती है और उसे लगता है कि ये सिग्नल स्टेफन का है, लेकिन तभी एक वैम्पायर अलीना पर अटैक कर देता है। लेकिन उसी समय स्टेफन भी वहां पहुंच चुका होता है और स्टेफन को देखकर वो वैम्पायर वहां से भाग जाता है। अलीना स्टेफन को बताती है कि शायद से वो डिलीवरी बॉय था, लेकिन वो उसको बताती है कि अलीना ने उसको खुद ब खुद घर पे इनवाइट किया था, वो इस घर में इनवाइटेड है। इस बात को जानकर स्टेफन थोड़ा घबरा जाता है और वहीं वो डेमन को कॉल करके बुलाते हैं ताकि उन्हें कुछ हेल्प मिल सके।
डेमन वहाँ पहुँचता है और उनसे कहता है कि अभी हमें पार्टी में चलना चाहिए और इसके बारे में हम बाद में ध्यान देंगे और शायद से वो लड़का उन्हें पार्टी में ही मिल जाए। वो लोग पार्टी के लिए निकल जाते हैं। वहीं दूसरे सीन में हमें देखने को मिलता है जहाँ पर एना जेरमी के साथ फ्लर्ट कर रही होती है। एना जेरमी को काफ़ी फोर्स करती है कि वो उसे उसकी ग्लिबर जर्नल थोड़े दिनों के लिए दे दे, लेकिन वहीं जेरमी उससे कहता है कि वो ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि उसने वो जर्नल पहले से ही अपने प्रोफेसर एलैरिक को दे दी है। ये सुनकर एना काफ़ी गुस्से में हो जाती है। उसकी आंखें ट्रांसफॉर्म होने लगती हैं एक वैम्पायर में, लेकिन जेरमी इससे पहले कुछ देख पाता एना वहाँ से निकल जाती है। वो सीधे उस लड़के से मिलती है जिसने एलिना के ऊपर अटैक किया था। वो वो उससे बताती है कि उसे एलिना के ऊपर अटैक नहीं करना चाहिए क्योंकि उसके साथ सेल्वाडोर ब्रदर्स हैं और वो हमसे लड़ने के लिए कुछ ज़्यादा ही पावरफुल हैं। वो उसे बताता है कि वो लड़की बिल्कुल ही कैथरीन के जैसी दिखती है। दूसरे ही सीन में हमें पार्टी में अलीना दिखती है जिसके पास फिर से उस आदमी का कॉल आता है जो उसका पीछा कर रहा था। वो उससे कहता है कि अगर तुम अभी पार्टी से बाहर नहीं आई तो मैं तुम्हारे भाई को मार दूंगा। अलीना ये सुनकर घबरा जाती है और वो सीधे पार्टी से बाहर चली जाती है। वहाँ वो आदमी अलीना से ग्लिबर जर्नल के बारे में पूछता है, लेकिन अलीना कुछ नहीं बोलती। वो अलीना के ऊपर अटैक करने ही वाला होता है, लेकिन अलीना एक पेंसिल उसके हाथ में मार देती है। वो अलीना को काटने वाला होता है, तभी वहाँ पर स्टेफन और डेमन आ जाते हैं। वो दोनों एक वुडन स्टिक उसके हार्ट की तरफ एम करते हैं और उससे पूछते हैं कि वो एलिना का पीछा क्यों कर रहा है। वो बताता है कि एलिना बिल्कुल ही कैथरीन की जैसी दिखती है, तभी वो उसके पीछे लगा है और वो ग्लिबर जनरल चाहता है। स्टेफन उससे पूछता है कि वो ये सब क्यों कर रहा है, लेकिन वो कुछ नहीं बताता और गुस्से में आकर स्टेफन वो स्टिक उसके हार्ट में घुसा देता है जिससे वो वहीं मर जाता है। ये देखकर अलीना थोड़ा घबरा जाती है। वहीं एलिना स्टेफन और डेमन के साथ चली जाती है। सीन चेंज होता है और हम देखते हैं एलैरिक आंट जना को उनके घर छोड़ने आता है। वो वहां आकर आंट जना से बात करने लगता है। वहीं वो आंट जना को बताता है कि उसकी वाइफ का नाम इजाबेल था और वो यहीं वर्जीनिया की रहने वाली थी। ये बात सुनते ही आंट जना काफ़ी शॉक्ड रह जाती हैं। उन्हें लगता है कि कहीं एलिना उसी इजाबेल की बेटी तो नहीं है, लेकिन वो इस बात को लेकर अभी श्योर नहीं होती हैं। दूसरी तरफ हमें स्टेफन और अलीना उनके घर में बैठे बात करते दिखाई देते हैं, जहां स्टेफन अलीना से कहता है कि आज उसने एक झूठ बोला। अलीना उससे कहती है कि तुमने क्या किया है। स्टेफन बताता है कि उसने डेमन को एक वादा किया जिसमें उसने कहा है कि वो कैथरीन को उस डोम से बाहर निकालेगा, लेकिन स्टेफन उससे बताता है कि वो ऐसा कभी भी नहीं करेगा और वो कैथरीन को वहाँ से कभी बाहर नहीं आने देगा। अलीना स्टेफन से बोलती है कि वो इस झूठ में भी स्टेफन का पूरा साथ देगी क्योंकि वो नहीं चाहती कि कैथरीन को बाहर निकालने के चक्कर में और ट्वेंटी सिक्स वैम्पायर का सिटी में निकलने का रिस्क लिया जाए, और वो स्टेफन के पूरे साथ रहती है। वहीं दूसरे सीन में हमें दिखता है जहां एना उस बारटेंडर से मिलने जाती है जिसका नाम बेन था, जो बानी के साथ फ्लर्ट कर रहा था। और फिर हमें पता चलता है कि वो सब उनके एक प्लान का हिस्सा था और जिसमें वो बानी को अपने साथ मिलाना चाह रहे थे। एना बेन को किस करती है और इसी के साथ में वो दोनों अपने अपने घर चले जाते हैं और यहीं पे ख़त्म होता है वैम्पायर डायरीज़ के सीज़न वन का एपिसोड नंबर ट्वेल्व। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर दबाना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।